हेलो गाइस, मैं Pawan choudhary आज की इस वीडियो के अंदर एक लेटेस्ट अपडेट और लेके आए हैं। अपडेट तो क्या बोलें, कुछ नई चीज़ है ये जो आप कहो कह सकते हो। मैं सोशल मीडिया के ऊपर ऐसा नहीं बोलूँ तो सही रहेगा। देखिएगा, काफ़ी टाइम से राजस्थान के अंदर जो मेडिकल प्रोफेशन के हालात होके रखे हुए हैं वो दयनीय है एक तरीके से, क्योंकि पीछे आपने देखा था कि कांग्रेस सरकार हो या बीजेपी सरकार हो, कोई भी ऐसे ही चलता है। पर कांग्रेस सरकार के अंदर पीछे लेटेस्ट में आपने सुना होगा जो परमानेंट वैकेंसी थी उसको परसेंटेज पे करवाया गया और जो कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी थी उसको करवाया गया एग्ज़ाम से, जो कि उनको पता था कि कंप्लीट होनी नहीं है और ऐसा हो नहीं सकता, इसलिए दोनों की दोनों वैकेंसियाँ धरी की धरी रह गई। ओके, अभी लेटेस्ट ये अपडेट आया है, अभी आठ दस दिन पहले ये जो मैं आपको बता रहा हूँ फर्स्ट इंडिया न्यूज़ का ये एक तरीके का पोस्ट है। इसके अंदर इन्होंने जो जन स्वास्थ्य विभाग के जो निदेशक हैं डॉक्टर रवि प्रकाश माथुर, इन्होंने एक आदेश जारी किया था जिसके अंदर कहा था कि चिकित्सा संस्थानों के अंदर जो भी कर्मचारी होते हैं अलग अलग तरीके के, जैसे चाहे डॉक्टर हो, नर्सिंग ऑफिसर हो, लैब टेक्नीशियन हो, रेडियोग्राफर हो, कंप्यूटर ऑपरेटर हो या अन्य कोई भी तरह के कर्मचारी हों, उनको संविदा के ऊपर लिया जाएगा। यानी UTB पे एसआरएस के माध्यम से इसका चयन प्रक्रिया के अंदर शामिल करके और इनको लिया जाएगा। अगर इनके अंदर धांधली होती है तो उच्च अधिकारी रहेगी, उनको इसकी उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। तो सबसे बड़ी बात ये आती है कि अगर आपको ज़रूरत है तो UTB पे क्यों ले रहे हो? अगर UTB पे प्रथा शुरू ही करनी है तो आप जन स्वास्थ्य के निदेशक हो तो आप UTB पे क्यों नहीं हो? अगर आप काम सही करते तो ठीक है, नहीं तो आपको भी हटा देना चाहिए। आप तो बैठो अच्छी अच्छी पोस्टों के ऊपर परमानेंट, और जो काम करने वाले हैं नीचे जो सबसे ज़्यादा बर्डन और सबसे ज़्यादा काम और हार्डवर्क करते हैं एनी टाइम ट्वेंटी फोर आवर्स, कभी नाइट कभी मॉर्निंग कभी इवनिंग, उनको लगो कॉन्टैक्ट के ऊपर काम करो इतने दिन ठीक, बाद में जब मर्जी आएंगे तब निकाल देंगे। ये कौन सा बात हुआ? ओके, तो इस वीडियो को बनाने का सीधा सा मकसद यही था कि या तो फर्स्ट इंडिया न्यूज़ के ऊपर ये जो पोस्ट आया है इसको उल्टा शेयर करो, यानी इसके ऊपर कमेंट करो, या फिर ये डॉक्टर रवि प्रकाश माथुर है, इनका जो लेटर है इनको साथ में अटैच करके, या इस स्क्रीनशॉट को जो हम आपको शेयर कर रहे हैं इसके जो आपके सोशल मीडिया है गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान के जो हेल्थ से संबंधित, उनके ऊपर शेयर किया जाए और उसके अंदर लिखा जाए कि या तो ये जड़ से लेके और ऊपर टहनी तक सबको UTB या कॉन्टैक्ट ऐसा करना चाहिए। अगर एक ही जगह किया जा रहा है तो इनके साथ ही क्यों लिया भी जा रहा है बट दिया भी नहीं जा रहा। पूरा घिसना है पर कुछ देना लेना है नहीं। घर परिवार का और इनके जो बाल बच्चे हैं उनको कोई सिक्योरिटी नहीं है जॉब की, उसको कल को कुछ हो जाता है तो कुछ भी हो जाए वो कहानी ख़त्म, उनकी जगह हम मज़दूर दूसरा लेंगे। तो ये नौकरी थोड़ी हो गई। ओके, तो कहने का मतलब तो यही है भाई, इसका जवाब दिया जाए, बट कौन जवाब दे, यही तो बात आती है। बहुत सारे लीडर बने फिरते हैं जो अपने राजनीति के चक्कर में, बट ये कुछ करते नहीं हैं, क्योंकि करते तो तकरीबन दस दिन हो चुके हैं इसको आए हुए, तो कुछ ना कुछ करना चाहिए था। हालांकि ये भी नहीं होगा, हमें जहाँ तक पता है इसके ऊपर भी कोई कार्रवाई या कुछ काम या ये वैकेंसी नहीं आएगी, क्योंकि पहली वाली वैकेंसियाँ भी अटकी हुई है, उनको भी रोक के रखा हुआ है, क्योंकि जो जेन्युइन तरीके से नहीं होगा, हालांकि रुकनी चाहिए, सब की सब रुको, वैकेंसी नहीं डालो, इनको भी तो पता चलेगा। और जो पहले से जो लगे हुए कैंडिडेट्स हैं, अगर कोई वीडियोस देख रहा है परमानेंट लगे हैं, तो आप भी जो अपने उच्च अधिकारी है जैसे भी है, उनको आपके काम के बर्डन के बारे में बार बार लेटर लिख के दो कि हमें इतना ज़्यादा वर्कलोड है तो आप हमें स्टाफ का अरेंजमेंट करें। वो आप वहाँ पे बर्डन का अगर लेटर दोगे बार बार तो वो हायर अथॉरिटी या उससे हायर के जो है ये चैन बनी हुई है वहाँ तक जाएगा, तो उनको रिक्वायरमेंट के बारे में पता चलेगा कितनी परेशानी है। ओके, तब जाके कुछ वैकेंसियाँ निकल सकती है, अन्यथा ये UTB पे फलाना ढिमका करके और ये आपको ऐसे ही रगड़ते रहेंगे और अच्छी खासी फीस वगैरह जो है अपने इंस्टीट्यूट के अंदर दे के आते हैं, पास आउट होते हैं, नौकरी लगेंगे, नौकरी देते हैं ये। तो भाई क्या ही बताएं, परेशान थे, देखा नहीं गया, बना दिया। तो कोई भी अगर इस कैंडिडेट को या को जो लीडर बने फिरते हैं इस आपके फील्ड से संबंधित, उनको इसके ऊपर फोकस करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए था। अगर ध्यान देते तो इसके अपोजिट कोई ना कोई लेटर आ गया होता। मेरे को नहीं लगता इसके ऊपर किसी ने फोकस किया होगा, किसी ने ध्यान दिया होगा। तो कोई नहीं, झेलते रहेंगे। स्ट्रॉ की तरह ये स्ट्रॉ लगा के और खून चूसने का काम कर रहे हैं। इनको खुद पे अगर UTB पे इस सुविधा पे लिया जाए, मज़ा तब आए। ओके, लागू हो सबके साथ हो, इनको भी UTB पे ले, इनको भी सुविधा पे ले, इंटरव्यू बेसिस पे ले, सैलरी इतनी ही मिले, काम करे तो ठीक, नहीं तो इनको हटा दो, बस ये होना चाहिए। Thank you, bye bye.